नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel पर। और हिंदी की जो श्रृंखला है उसमें मैंने अलंकार, अ, मतलब स्टार्ट किया था और आज अलंकार का हम लोग पार्ट टू पढ़ेंगे, अर्था अलंकार। तो उस अलंकार वाले टॉपिक में बच्चों, अ, चीज़ें कंप्लीट नहीं हो पाई थी और पूरी चीज़ें नहीं हो पाई थी, पूरा मतलब बोर्ड भर गया था। तो मैंने ये कहा था कि, अ, फिफ्टी परसेंट उधर और फिफ्टी परसेंट पार्ट टू में हम कराएंगे। अर्थालंकार आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, खासकर जो यूपी पेट और उससे रिलेटेड जो भी वैकेंसी आने वाली हैं उसके लिए बहुत ही मायने रखता है। तो आज इसको हम लोग अच्छे से समझेंगे बच्चों, याद करेंगे और अच्छे से नोट डाउन भी करेंगे। देखिए नोट डाउन जरूर किया कीजिए, नोट डाउन करने से चीज़ें आपकी काफ़ी आसान हो जाती हैं। तो नोट डाउन करने से भागना नहीं है, नोट डाउन करना है, ठीक है ना। तो अर्थालंकार, तो अर्थालंकार की जब हम बात करेंगे तो इसमें आपको दिख रहा होगा बोर्ड पे, इसमें आठ हैं, इनमें हम आठ अलंकार पढ़ेंगे। तो अर्थालंकार के कितने भेद हो गए? आठ, है ना। एक मानवीकरण भी है बट बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, उसको मैंने हटा दिया। तो जो अर्थालंकार है इसमें हम आठ अलंकारों की आज हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे उपमा अलंकार की। तो देखिए उपमा होता क्या है। देखिए किसी भी, किसी भी दो समान चीज़ों की तुलना कर या उनका मापन करना ही उपमा अलंकार कहलाता है। जैसे मान लीजिए, जैसे ये भी पेन है और ये भी पेन है, ये दो समान चीज़ें हैं, इनकी जब आप, इनकी जब आप तुलना करेंगे या मापन करेंगे तो वहाँ पे बच्चों क्या हो जाता है, उपमा अलंकार हो जाता है। तो हम उप और मा, उपमा जो है बच्चों दो चीज़ों से मिलकर बनता है, एक होता है उप और दूसरा होता है मापन। तो उपमा मतलब जब किसी दो समान चीज़ों को में जब हम लोग, अ, डिफरेंशियल स्टडी करते हैं, मतलब जब हम एक दूसरे का तुलनात्मक अध्ययन करते हैं तो वहाँ पे बच्चों कौन सा अलंकार हो जाता है, उपमा अलंकार हो जाता है। अब आपको समझ में आ गया होगा। अब एक चीज़ और आपको ध्यान देना है, इसको पहचानने का तरीका क्या है। इसको पहचानने का तरीका है, जब आपको सेंटेंस में क्या दिखे, जब आपको सेंटेंस में सा, सी, से, सम, सरिस, अगर ये आपको सेंटेंस में बच्चों कहीं दिख रहा है तो वहाँ पे आप उपमा अलंकार लगा देंगे, आंख मूंद कर लगा देंगे। बच्चों यहाँ थोड़ा सा भी घबराने वाली बात नहीं है, ये निश्चिंत हो जाइएगा कि चीज़ें सही बता मतलब हैं कि नहीं हैं। आपको जहाँ पर भी याद कर लीजिए सा, सी, से, सम, सरिस दिखाई देगा, आप आंख मूंद करके वहाँ पे क्या लगा देंगे बच्चों, उपमा अलंकार लगा देंगे। क्लियर? तो उपमा हम लोग समझ गए क्या होता है, दो समान चीजें उनमें तुलनात्मक अध्ययन होगा, वो उपमा अलंकार होगा। पहचानने की ट्रिक भी हमने याद की, क्या, सा, सी, से, सम, सरिस अगर होगा तो वहां पे उपमा अलंकार होगा। वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अब आइए एग्जाम्पल के माध्यम से और भी कंठस्थ हो जाएगा कि उपमा अलंकार आखिर होता क्या है, और ये प्रश्न आपका पूछा गया है एग्जाम में।
मोम सा तन घुल चुका, दीप सा मन जल उठा। यहाँ सेंटेंस है मोम सा, देखिए साया, तन घुल चुका, दीप सा मन जल उठा। तो कहने का मतलब देखिए सेंटेंस में आपको जो सा वर्ड आ रहा है दो बार आ रहा है। देखिए एक तो पहले सेंटेंस में मोम सा तन घुल चुका, मतलब मोम मतलब जो तन है वो मोम, मोम का है वो घुल गया है, तो सा मतलब, मतलब वहां पे क्या की जा रही है, तुलना की जा रही है। दीप सा मन जल उठा, तो देखिए सा, तो जहां पे सा सा आ जाए या सी आ जाए, से आ जाए, सम आ जाए या सरिस आ जाए, वहां बच्चों आप क्या लगा देंगे, उपमा अलंकार लगा देंगे। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे रूपक अलंकार की। रूपक मतलब रूप, रूप के बारे में मतलब है ना, तो इसको पहचानने की ट्रिक आइए बच्चों समझते हैं। यहाँ पे हमेशा योजक चिन्ह का इस्तेमाल होगा बच्चों। किसका इस्तेमाल होगा, योजक चिन्ह। देखिए योजक चिन्ह इस तरह से होता है। आप उसमें प्लेलिस्ट में चले जाइएगा तो वहाँ मैंने जो है विराम चिन्ह के बारे में बताया है, और विराम चिन्ह जब आप पढ़ेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि जो है चीज़ें क्या हैं। विराम चिन्हों में मैंने योजक चिन्हों के बारे में भी, लोप चिन्हों के बारे में भी, आदि आदि चीज़ों के बारे में मैंने वहाँ पे आपको अच्छे से समझाया है। ठीक है, तो देखिए इसकी, इसका एग्जाम्पल हम लोग देखेंगे। उदित उदयगिरी मंच पर रघुवर बाल पतंग। देखिए उदित उदयगिरी, देखिए गिरी और मंच के बीच में क्या है, योजक चिन्ह का इस्तेमाल हुआ है। रघुवर और बाल के बीच में योजक चिन्ह का प्रयोग हुआ है, पतंग। तो जहां पर सेंटेंस में बच्चों योजक चिन्ह का प्रयोग होता है वहां पर हम रूपक अलंकार लगाते हैं। बहुत इजी है, समझने के लिए भी काफ़ी अच्छा है, हम समझ जाते हैं इन चीज़ों को। उत्प्रेक्षा अलंकार नेक्स्ट है बच्चों, उत्प्रेक्षा अलंकार। उत्प्रेक्षा अलंकार क्या होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार को पहचानने की सबसे अच्छी ट्रिक यही है कि आपको सेंटेंस में क्या दिखेगा। मनु मानो, मनु मानु, जनु जानहु। इसको अच्छे से याद कर लीजिए। मनु मानु, जनु जानहु। जहां पर सेंटेंस में आपको ये दिखाई दे वहां आंख मूंद कर उत्प्रेक्षा अलंकार लगा देंगे। इंपॉर्टेंट है। मनु मानु जनु जानहु, मनु मानु जनु जानहु। तो इसका एग्जाम्पल है सो तुम जानहु अंतर्यामी। देखिए सेंटेंस है सो तुम जानो, सो तुम जानहु अंतर्यामी। तो यहां पर देखिए जानहु का इस्तेमाल हुआ है बच्चों, तो जानहु आ गया तो कौन सा अलंकार हो जाएगा, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। इसी तरह से कोई भी सेंटेंस होगा तो आप बहुत ईजिली ये पकड़ पाएंगे कि चीज़ें वहाँ पे कौन सा अलंकार है, उत्प्रेक्षा अलंकार है या रूपक अलंकार है। ठीक है, तो इसमें कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, वीडियो को शेयर करते रहिए। नेक्स्ट है अतिशयोक्ति अलंकार। अच्छे से याद करेंगे बच्चों, अतिशयोक्ति।
देखिए इसको कैसे याद करेंगे। अति मतलब क्या होता है, देखिए अतिशयोक्ति में अति आपको दिख रहा होगा। अति मतलब बहुत ज़्यादा, अति मतलब नहीं कहते यार बहुत अति तुमने कर दी, हद हो गई भाई। अति मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब जब किसी भी चीज़, जब किसी भी चीज़ की आप तारीफ बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा कर देते हैं, है ना, और तो वहाँ पे आपको कौन सा अलंकार लगाना होगा, अतिशयोक्ति। मतलब कि ये जो आप कह रहे हो बहुत ज़्यादा बखान कर रहे हो भैया, ऐसा होता होता नहीं है, कुछ ज़्यादा ही मतलब बखान कर दिए हो। आइए देखते हैं। देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही। अब बताइए साकेत नगरी स्वर्ग से गगन, बताइए स्वर्ग और गगन, स्वर्ग और गगन का मिलन यहाँ पे दिखा रहे हैं, तो कुछ ज़्यादा बढ़ा चढ़ा के नहीं बातें हो रही हैं। तो जब आपको सेंटेंस में कुछ ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर बातें दिखें तो बच्चों वहाँ पे कौन सा अलंकार होता है, अतिशयोक्ति अलंकार होता है। ठीक, चलिए यहाँ तक आप लोग जान चुके हैं। अब हम लोग इस पे आते हैं विभावना। हम्म, विभावना नेक्स्ट है बच्चों विभावना अलंकार। विभावना मतलब होता है बिना भावना के। विभावना मतलब बिना भावना के, मतलब कोई काम बिना भावना के हो रहा है। देखिए एग्जाम्पल समझेंगे। बिनु पद, बिनु पद चले सुने बिनु काना, कर बिनु करम को विधि नाना। मतलब हाथ नहीं है काम हो रहा है, लिखाई हो रही, पैर नहीं है पर आप पहुँच जा रहे हो। मतलब कहने मतलब बिना भावना के सारे काम आपके होते चले जा रहे हैं। वहां पे कौन सा अलंकार होता है बच्चों, विभावना अलंकार। विभावना अलंकार वो अलंकार जहां भावना का लोप होता है, मतलब जहां भावना नहीं होती है, कोई भावना नहीं होती है और काम अपने आप होता जाता है, वही होता है विभावना। अब ये समझ गए होंगे, आगे बढ़ते हैं। नोट डाउन बच्चों जरूर करिएगा। नोट डाउन करने से ना एक शॉर्ट नोट आप बना लेंगे तो रिवीजन में काफ़ी आपको आसानी हो जाएगी। तो एग्जामिनेशन जब एग्जाम आता है तो फिर क्या होगा, एक शॉर्ट नोट बनाए रहेंगे तो रिवीजन करके आगे निकल जाएंगे। भ्रांतिमान अलंकार। भ्रांतिमान अलंकार में बच्चों भ्रम पैदा हो जाता है। भ्रांति, देखिए भ से भ्रांति, भ से भ्रम, भ्रम मतलब विर्गो इसको इंग्लिश में बोलते हैं, मतलब भ्रम पैदा हो जाना, मतलब ना वर्टिगो, सॉरी बोलते हैं वर्टिगो। तो कहने मतलब ये जो है भ्रम पैदा हो जाता है। तो क्या होता है इसमें, जैसे आइए देख लेते हैं इसमें एक एग्जाम्पल के माध्यम से। देख उसको हुआ शुक मौन है, सोचता है अन्य सुख कौन है। मतलब सुख जो है वो तो एक तो खुद ही मौन है, वो दूसरा देख रहा है कि ये एक अलग सुख कौन सा आ गया, मेरी तरह मौन है। आई बात समझ में? तो यहाँ पे भ्रांति मतलब भ्रम पैदा हो गया। जैसे शीशे के सामने खड़े होकर रहा क्या देख उसको हुआ सुख मौन, अब सुख तो ऑलरेडी मौन है, वो देख रहा है कि मेरी ही तरह मेरे ही स्वभाव का ये सुख कौन है जो मौन है, है ना। तो वहां पे बच्चों क्या होता है, भ्रांति मतलब भ्रम पैदा हो रहा है, एक वर्टिगो पैदा हो गया, एक भ्रम पैदा हो गया, इल्यूजन क्रिएट हो गया वहां पे। तो वहां पे बच्चों भ्रम यानी भ्रांतिमान अलंकार होता है। बहुत इंपॉर्टेंट है अलंकार, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रखते हैं। दोनों पार्ट को जबरदस्त तरीके से याद करिएगा, अच्छे से तैयार कर लीजिएगा।
संदेह अलंकार। संदेह अलंकार बच्चों क्या होता है? संदेह मतलब वहाँ पे संदेह होना होता है, वहाँ आपको मतलब डाउट, इसे बोलते हैं डाउट, डाउट होना कि यार हाँ ये बात सही है कि गलत की गलत नहीं, नहीं शायद, तो डाउट आपको हो रहा है। मतलब कहने का मतलब ये है कि एग्जाम्पल देखिए, सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है, अब क्लियर नहीं हो रहा है, सारी ही की नारी है कि नारी ही सारी है, कुछ क्लियर यहाँ पे डाउट है ना यहाँ पे। तो ऐसी, ऐसे अलंकार क्या होते हैं बच्चों? संदेह अलंकार। ये क्वेश्चन आया हुआ है तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सारी ही की नारी है ना। असंगति, लास्ट है असंगति। बोल कौन रहा है और दर्द कहाँ हो रहा है। जैसे मान लीजिए नहीं होता है कि जैसे मान लीजिए बारिश तो यहाँ हो रही है और पता चला भीग घर में लोग रहे हैं, मतलब बारिश हो रही है, हम बाहर खड़े हैं, बारिश में हम, हमें भीगना चाहिए, तो हमने भीग, भीग करके भीग कौन रहा है, घर के अंदर कोई ना कोई भीग रहा है, मतलब कहाँ चीज़ें हो रही, कहाँ क्या चीज़ें हो रही हैं, है ना। तो जैसे इसका एग्जाम्पल है, हृदय घाव मेरे पीर रघुवर के, हृदय घाव मेरे पीर रघुवर के, हृदय घाव मेरे पीर रघुवर के, मतलब हृदय पे मेरे घाव पड़ा है। मतलब इसमें राम जी कह रहे हैं कि लक्ष्मण जी को जब बाण पड़ा है तो बाण तो उनको पड़ा है, पर पीरा भैया मुझे हो रही है। उनके भाई थे ना लक्ष्मण के, राम और लक्ष्मण दोनों भाई थे, तो राम जी कह रहे हैं कि भैया जो तीर है वो तो भले ही लक्ष्मण को पड़ा है, पर जो है दर्द मुझे हो रहा है। तो वही यहाँ पे बताया गया है कि हृदय घाव मेरे पीर रघुवर के, ठीक है ना। तो <clears throat> यहाँ पे असंगति अलंकार होता है। तो अर्थ अलंकार के ये आठ भेद हैं, इनको हम लोगों ने बड़े ज़बरदस्त तरीके से कंप्लीट किया। इसको बच्चों नोट डाउन जरूर कर लीजिएगा, आपसे रिक्वेस्ट है मेरी। वीडियो को शेयर किया कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा देखा करिए और जहाँ तक हो इसकी पहुँच को मेंटेन करते रहिए। मिलते हैं हिंदी के ही नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।